मैं डॉक्टर Satish कुमार सिंह आज की समाधान श्रृंखला में आप सभी का स्वागत करता हूं और एक सूचना भी दे दूं कि आज मैंने अपने चैनल का नाम अपनी हिंदी अपने लोग कर दिया है। आज से इसी नाम से इसको खोजा जाए। आज हम लोग एक नई, एक नए विषय के साथ, एक नई विषय वस्तु के साथ आपसे चर्चा करेंगे। हिंदी में गुरु कौन, किशोरीदास वाजपेयी को क्या कहते हैं, कामता प्रसाद को क्या कहते हैं, किशोरीदास वाजपेयी कौन है, किशोरीलाल गोस्वामी कौन है, ऐसे तमाम प्रश्नों को सुलझाने की कोशिश। सबसे पहले हम जानेंगे आचार्य किशोरीदास वाजपेयी। ये ठीक उसी प्रकार से संशय हो जाता है जैसे हमने आपको बताया था इसके पिछले वाले वीडियो में श्री राम शर्मा, जो अपने साहित्य में हम लोग पढ़ते हैं वो श्री राम शर्मा जो शिकार साहित्य के प्रणेता हैं वो दूसरे हैं, और जो गायत्री परिवार वाले 1911 में जो जन्म लिए वो श्री राम शर्मा दूसरे हैं। अब हम पहले इसी तरह किशोरीदास वाजपेयी, किशोरीलाल गोस्वामी दोनों को अलग-अलग समझ लेना चाहिए। किशोरीलाल, किशोरीदास वाजपेयी जी का जन्म कानपुर के मथना क्षेत्र में रामनगर गांव में अठारह सौ अट्ठानवे में हुआ था। और किशोरीदास जी की जो पहचान है वो हिंदी शब्दानुशासन से, ये बड़े ही प्रसिद्ध ख्यातलब्ध व्याकरण और भाषा परिष्कारक थे। व्याकरण शब्द ऐसे लिखा जाता है, व्याकरणाचार्य, प्रसिद्ध व्याकरणाचार्य थे और इन्हें हिंदी का पाणिनि कहा जाता है। कई पुस्तकों में उपलब्ध है और एक हिंदी के निर्माता दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं, उनकी पुस्तक में है, साफ-साफ लिखा हुआ है। और उन्हीं की किताब में इन्हें अभिमान मेरु, अक्खड़ कबीर कहा जाता है, ऐसा उल्लेख है। किशोरीदास वाजपेयी जी हिमाचल में एक विश्वविद्यालय में शिक्षक थे। इन्होंने समीक्षात्मक मासिक पत्र मराल का संपादन किया था। संपादन किया था। साथ ही एक लेख लिखा, द्विवेदी जी का लिफाफा कहाँ गया, और इस लिफाफे कहाँ गए लेख से ये बहुत चर्चा में आए। और वो काशी नागरी लेख लिख करके काशी नागरी प्रचारणी सभा के विरुद्ध एक आंदोलन चलाया था। एक मामला दूसरा था। और इस लिफाफे, जो लिफाफा, ये प्रश्न बनता है, लिफाफा किसका था, किसने दिया, क्यों दिया। ये जो लिफाफा था वो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने अपने अभिनंदन समारोह में सभा को सौंपा और उन्होंने ये इच्छा व्यक्त की थी कि ये जो लिफाफा है मेरे जीवन काल में खोला ना जाए। इसी के बाद उन्होंने ये आंदोलन शुरू किया था। अब हम इनकी रचनाओं को समझ लेंगे।
आचार्य किशोरीदास वाजपेयी जी की रचनाएं वैसे तो शताधिक रचनाएं हैं, लेकिन जो रचनाएं प्रमुख हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से भी, उनको मैं यहाँ पर उल्लेख कर रहा हूँ। हिंदी शब्दानुशासन, ये एक व्याकरण ग्रंथ है। काव्य में रहस्यवाद, ब्रजभाषा का व्याकरण, भारतीय भाषा विज्ञान, संस्कृत के पांच अध्याय। इसी तरह दिनकर की भी एक रचना है, संस्कृत के चार अध्याय। हिंदी शब्द मीमांसा, साहित्य मीमांसा, राष्ट्रभाषा का प्रथम व्याकरण, तमाम रचनाएं हैं। गद्य काव्य भी इन्होंने एक लिखा, अमृत में विष। अमृत का मतलब ये अमृतसर है। जलियांवाला बाग की घटना जब घटी तो उसका वर्णन ये केवल साहित्यकार ही, काव्य मनीषी वैयाकरण ही नहीं थे, ये स्वतंत्रता के पुजारी, आंदोलनों में भाग लेने वाले कार्यकर्ता भी थे। तब इन्होंने ये लिखा था, अमृत में विष। प्रसिद्ध वैयाकरण व्याकरण के आचार्य पुरोधा कामता प्रसाद गुरु जी का जन्म सागर मध्य प्रदेश में है, सन अठारह सौ पचहत्तर में हुआ और आपकी मृत्यु उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई। व्याकरण के कारण ही इन्हें हिंदी में गुरु के नाम से जाना जाता है, इसीलिए इनका नाम कामता प्रसाद गुरु लिखा जाता है। इन्होंने एक वर्ष तक प्रयाग के इंडियन प्रेस, आपको पता भी है, सरस्वती पत्रिका में मैं बता चुका हूँ, वहीं इन्होंने बालसखा और सरस्वती पत्रिका का संपादन किया। ये हिंदी के प्रमुख वैयाकरणों में गिने जाते हैं और इनका जो वैयाकरण ग्रंथ, जो व्याकरण है, उसको काशी नागरी प्रचारणी सभा ने हिंदी व्याकरण, ध्यान में रखना है, ये इनके व्याकरण के ग्रंथ का नाम है, हिंदी व्याकरण के नाम से छपा। इनकी प्रमुख रचनाएं और इस प्रकार हैं: उपन्यास प्रेम, पार्वती, यशोदा, पौराणिक नाटक सुदर्शन, ब्रजभाषा काव्य भौमासुर वध, विनय पचासा। परीक्षाओं की दृष्टि से अब ये रचनाएं इधर नहीं पूछी जाती हैं, बस ये हिंदी व्याकरण ही पूछा जाता है, किसका लिखा है, कहाँ से छपा। इनका एक लेख छपा था, हिंदी की हीनता। इसके छपते ही भूचाल आ गया था हिंदी के विद्वानों में और व्याकरण को लेके चिंतन बहुत प्रखर हो गया था और इनकी महत्ता को अक्षुण्ण रखने के लिए भारत सरकार ने डाक टिकट जारी किया था। इनके नाम से एक विश्वविद्यालय की भी स्थापना हुई है। कामता प्रसाद गुरु ही हिंदी के वास्तविक व्याकरण के कारण गुरु नाम से विख्यात हुए।
अब हम लोग जानेंगे पंडित किशोरीलाल गोस्वामी। कभी-कभी ये कन्फ्यूजन होता है किशोरीदास वाजपेयी वाले ही हैं कि अलग हैं, तो ये बहुत अलग है। इनका जन्म अठारह सौ पैंसठ ईस्वी काशी में हुआ था। वो व्याकरण के ज्ञाता थे। ये उपन्यास प्रेमचंद युग के पहले के जो उपन्यासकार हैं उनमें इनका एक महत्वपूर्ण स्थान है और ये उपन्यास के लेखन की वजह से ही चर्चा में आए। इनके उपन्यास, वैसे इनके उपन्यास प्रेम के उपन्यास कहे जाते हैं, लेकिन ऐसा तो है ही, साथ में इनके उपन्यासों में तमाम विषयों को इन्होंने स्पर्श किया है। इन्होंने उपन्यास नामक एक मासिक पत्र भी निकाला था। ये परीक्षा में बहुत पूछा जाता है। उपन्यास नामक मासिक पत्र किसने निकाला, कहाँ से निकाला? ये मासिक पत्र काशी से निकाला और अठारह सौ अट्ठानवे में। अपने उपन्यासों का उद्देश्य भी उन्होंने स्पष्ट किया था कि प्रेम के विज्ञान का प्रचार है और प्रेम तत्व की अतिशयता के कारण ही इनके उपन्यास क्या बन के रह गए, प्रेम की प्रदर्शनी बन के रह गए। हालांकि उनमें तिलस्मी उपन्यास भी लिखे, एआरी के भी उपन्यास लिखे, सामाजिक उपन्यास भी लिखे, लेकिन उनमें सब में जो अधिकांश वो सब प्रेम के हैं। इनके नाना थे कृष्ण चैतन्य, काशी में ही रहते थे। ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के साहित्यिक गुरु थे। अब चूंकि नाना जी भारतेंदु जी के गुरु थे और ये इनके घर आते जाते थे, तो बहुत सरल है कि तमाम साहित्यकारों से, विद्वानों से, मनीषियों से इनका संपर्क हुआ हो और उससे प्रेरित होकर ये साहित्य सृजन में लग गए हों। ये निम्बार्क संप्रदाय के अनुयायी थे। अब इनकी हम रचनाएं, इनके उपन्यासों को समझेंगे। पहला उपन्यास इनका त्रिवेणी 1890, स्वर्गीय कुसुम व कुसुम कुमारी अठारह सौ इक्यानवे, प्रणयिणी परिणय अठारह सौ नब्बे। इन्होंने लगभग पैंसठ उपन्यास लिखे, लेकिन अब पैंसठ उपन्यासों का तो यहाँ पर उल्लेख संभव नहीं है, तो उसमें से जो महत्वपूर्ण उपन्यास लगे मैं उन्हें बताने की कोशिश कर रहा हूँ। हम लोग आज तीन मूर्धन्य विद्वानों के विषय में चर्चा कर रहे हैं। उसमें से दो विद्वानों की चर्चा पूर्ण हो चुकी है। तीसरे विद्वान प्रेमचंद की पूर्व की उपन्यास के क्षेत्र में महती उपलब्धियों को हासिल करने वाले किशोरीलाल गोस्वामी, उनके रचनाओं पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं। मैं एक सूचना दे दूं, यदि आप किसी परीक्षा टीजीटी, पीजीटी, नेट अथवा किसी ऐसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिंदी विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मुझसे जुड़ सकते हैं और अपनी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। लवंगलता आदर्श बाला 1904 सुख सरवरी, लीलावती ये रचना भी पिछले बार असिस्टेंट प्रोफेसर या शायद प्रवक्ता में पूछी भी गई थी। तो लीलावती एक गणितज्ञ हैं, उनकी भी रचना है। तो कुछ विद्यार्थी वो वाले गणितज्ञ को लगा दिए, ध्यान में रखना है, लीलावती उपन्यास किशोरीलाल गोस्वामी का है। प्रेममयी, जिंदे की लाश, तरुण तपस्विनी या कुटीर वासिनी, लखनऊ की कब्र या शाही महलसरा, रजिया बेगम या रंग महल में हलाहल, इन महत्वपूर्ण उपन्यासों के साथ हम लोगों ने पंडित किशोरीलाल गोस्वामी के विषय में चर्चा की। अगले दिन हम एक नए समाधान के साथ आपके समक्ष प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए जय हिंदी, जय भारत।